जैश्रीकृष्णा आज हम हंस डिम्बक के शिवस्तुती पुत्रलाब विजहतुवरदान के बारे में विश्ति वर्णन करेंगे राजियंद्र जन्मेजे ने वैशमपायन जी को डिवेदिन किया क्रिपया हंस डिम्ब के विश्य में उपजी जिग्यासा को शांत करे वैशन प्रायन जी ने वैसा ही किया कि शालव देश में भ्रम्मदत नाम से एक प्रसिद्ध ऐवन श्रेष्ट राजा राजे करते थे वे बहुत द्यालू धर्म प्रायन तो थे ही वैसादा पंच यग्यों का नुष्ठान भी करवाते थे मन इंद्रियों पर निरंत रखने वाले सब के लिए कलियानकारी थे उनके दो पत्नियां होते हुए भी संतान नहीं थी राजा का एक मित्र था श्रेष्ट और गुणवान उसका नाम मित्र सह था मित्र मित्र सह भी नी संतान था दोनों मित्रों ने एक साथ ब्रह्म दत ने भगवान शंकर की और मित्र सह ने श्री विश्णु जी की विपासना कर कठिन तब किया दोनों को संतान प्रापती हो गई श्री शंकर जी के वरदान से राजा भ्रमदत के दो पुत्र हंस और दिंबख श्री हर जी के कृपा से मित्र सह को एक पुत्र रतन आशिरवाद के रूम में प्रापत हुआ इसका नाम जनारधन पड़ा दोनों मित्रों ने ही अपने अपने पुत्रों के जात करम बड़े चाव उत्सा सेव किये दोनों मित्रों के तीनों ही पुत्र बड़े रूपवान और सम्व्यसक थे एक दूसरे के प्रती मित्र भाव रखते थे तीनों कुमार, वेद शास्त्रों, नीती शास्त्रों तथा शास्त्र विद्या के अध्यन करके उत्तम कोटी के विद्वान सिद्ध हुए अध्यन काल के पश्चात हंस और डिंबक दोनों भाई हिमालिया में जाकर भगवान शंकर के नाम तप करने लगे मात्र, जल और वयू का आच्मन करते हुए दोनों एकागर, स्थिर, चित, एवं, सैयत, चित, हो, मन में संकल्प लिये थे कि हमें दिव्य प्राकर्म और अजयास्त्र प्रापत हो, दोनों उमापती की परसनता हेतू, सान अंध, तब में रत रहते भगवान शिव की स्तुति इस प्रकार करते हे देवादी धेव, शंकर, हे शर्व, शिवानंद, नील ग्रीव, उमापते, व्रिश्व, धवज, वीरु पाक्ष, हर्यक्ष, जगत पते, भक्त प्रिये, गिरिश, इश, वासु देव, शिव, अच्युत, सैयोगजात, महाद देव, देव, अंत्रयामी रूप, से हिर्दय गुहा में शयन करने वाले भूत भावन, देवेश्वर, ओम, कार, सबूप, सदाशिव, आपको नमस्कार है, इत्यादी रूप में से भगवान के नामों द्वारा, नित्या निरंतर कल्यानकारी, भगवान भाव की स्तूति क करते हुए, उन्हीं भगवान विरुपाक्ष शिव को हिर्दय में धारन करके सुख पूरवक तपस्या में लगे रहे, उनमें ममता और रहंकार का भाव ना रहा, मौन वरत का आच्रे लेकर निरंतर पांच वर्षों तक उठसाह पूरवक तप में लगे रहे, भगवान श वेदन कर अपनी इच्छा भिलाशा कह दी, हे देव, हम देवता देत्या, राक्षस, गंधर्व और असुरादी से कभी हार नहीं माने, हमारे पास स्वयम ही हर प्रकार के भ्यानक सस्त्रास्त्र एकठे हो जाएं, जैसे महेश्वरास्त्र, रोदरास्त्र, भंमा शिरास्त् देग्य कवच, दिव्या धनुष और फरसा आदी बिना प्रयास के ही उपलब्ध हो, कभी भी किसी युद्ध की स्थिती में आपकी और से दो गंध हमारी रक्षा करें, भगवान शंकर ने तथास्तु कहकर सारी याचनाएं मान दी, वीरुपाक्ष और कुंदोदर दोनों गुणों को युद्ध में सहाइता के लिए नियुक्त कर दिया और अंतरधान हो गए, इस परकार दोनों ही राजकुमार, भया, हंस, दिंबक, भगवान शंकर जी से आशिरवाद प्रापत करके महाबली, सभी दिव्यास्त्रों से संपन, कवचधारी होकर, देवता, वे बदन पर भसम धारन करतने लगे, अंगों में रुद्राक्ष धारन करते, वा घंबर धारन किये होए, हे शिव, हे शंकर महादेव, हे शांत, शांत, आपको बारंबार नमस्कार है, ऐसी रट लगाए, साक्षात रूप ही प्रतीत होते, अब दोनों ही ग्रह परिवार नगर में लोट आए, माता पिता के चरणों में सीस रख कर उनकी स्तुती अर्चना की, उधर जनार्दन भी पितांबर धारी श्री विश्नु की मनो योग से उपासना कर भं मतत्व का ग्याता हो गया, समय से तीनों फिर एक साथ मित्र भाव से रहते, तीनों की शादी हो ग सबके सब धरम को ही परमकल्यानकारी मानने वाले आग्याकारी बने, यग्याकारियों में ततपर और गुरुजनों की सेवा हित पत्नियों से अनुरुक्त रहते आईए, अब हम हंस और डिंबक और महरिशी दुरुवासा आश्रम की कृष्ण दुवारा सांत्वना के बारे में विस्ति बर्ण करते हैं मैसिंपायन जी ने कहा, जनमेजे उस समय धर्मात्मा जनारदन हंस और डिंबक तीनों ने ही महरिशी कश्यप के आश्रम में यग्याक्षित्र में पहुंचकर नमसकार किया वहाँ पर उपस्तित शिश्यों ने इन तपस्वियों को योग्या सम्मान देकर उचित आसन पर बिठाया तत पश्चात वानी पर सहियम रखने वाले हंस ने मुनियों से निवेदन किया श्रिष्ट मुनिगन हमारे पिता जी साधनों सहित राजसुई यग्या करने वाले करवाने की इच्छा रखते हैं अतै यहाँ पर उस आश्रम में चल रहे यग्या स्तर के परचात आप सब हमारे घांप धारने की क्रिपा कीजिए और यग्या के समस्त उपकरन लेकर आवे हमने कलाश वासी महादेव जिसे सप्रयास वरदान प्रापत कर लिया हम किसी भी शक्त्रू समु से अजे हैं हमारे पास नाना परकार के दिव्यास्त्र हैं इन अचूक दिव्यास्त्रों के होते देवता दानव हमारा सामना नहीं क कर सकेंगे साधारन राजाओं की तो हिम्मत ही क्या है अताए ऐसा कोई भी शत्रू नहीं है जो हमें प्रास्त कर सके हंस डिंबक को मनियों ने यग्या में पहुंचने का आश्वासन देकर विदा किया तीनों राजकुमार हंस डिंबक और जनारदन वहां से पुष्ष कर क्ष सित महरिशी दुर्वासाजी के आश्रम में याँ पहुंचे वहां पर महरिशी और उनके शिश्य भी उपस्ति थे उनमें ममता और हिंकार का नितांत अभाव था महरिशी दुर्वासाजी वहां सदा वेद निरत लोक हित त्याकांशी कोपिन धारी जितेंद्रिय हिंकार को करशांत शुब अक्षर सर्वतों मुख विदांत मूर्ति अव्यक्त शाश्वत शिव नित्ययुक्त विरुपाक्ष मूल भूताधार अनाम में भगवान विश्णु की अराध्रा में व्यस्त रहते थे नीसंदय महारिशी दुरवासा भीशन क्रोध की साक्षात मूर्ति थे उनमें अपने क्रोधागनी से तीनों लोकों को भसम कर देने की क्षमता थी उनकी कूपी तावस्ता होने पर भी देवता भी उनके समुख जाने का सहास नहीं जुटा पाते थे विप्राए गोर्वे रंग का कौपी नवस्त धारन करते थे उनका दर्शन कर दोनों राजकुमारों ने कहा यह कौन महाभूत है जो वर्ण व्यवस्ता के विप्रीत आचरण कर इस आश्रम में आसीन है इसको तो ग्रहस्त आश्रम में होना चाहिए था अवश्या ही यह किसी दुरा ग्रह से ग्रहीत होगा हम इन समस्त मंद बुद्धी द्विजयों को जो मूड ग्यान में ततपर है बल पूरवक ग्रहस्त आश्रम में स्थापित करेंगे हम आए हैं तो निश्चही ऐसे पाखंडी लोगों को सही मार्ग दर्शन देकर ही संतोष पूरवक लोटेंगे वास्त में ग्रहस्त आश्रम ही धर्मात्मा धरमविद्ध धर्म रूप और उस बरदान वरण है यह वर्न सभी प्राणियों को माता सबूप पालन करने वाला है आतै जो इस श्रेश्ट आश्रम को तिया कर अन्यम आश्रम को स्भिकार करता है वह महामूर्ग है वह स्वी दुर्वाजा के पास जाकर उनको वे उनके शिश्यों को क्रोध पूर्ण नेत्रों से देखनी लगे जैसे वे हैं इन सब को निगल जाना जाते हैं हंस डिम्बक बोले हे ब्रामनों आपने उत्तम घ्रहस आश्रम को उत्याग कर यह कौन सी आश्रम को अपना रखा है यह तप नहीं है पखंड मत्र है आपका यह करम लोगों को अहित करने वाला है आप लोग इस दुष करम से पाप के भागी बनोगे स्वयम तो नश्ट होंग यही अन्य लोगों का भी नाश करोगे क्या आज तक आपको किसी ने मनाक नहीं किया इस मार्ग से निश्चे ही किसी दुष्ट व्यक्ति ने आप लोगों को भ्रष्ट करके इस ओर धकेला होगा जाओ इस अडंबर को त्या कर ग्रहस्ति बनो और पंच यग्या करके सुख स प्रापत करो हांस डिंबग के इन कडवे कसेले वचनों को सुनकर भ्रामन जनार्दन की स्तिति विचित्र हो गई वह मारे भैसे कामपनी लगा उसने दुरुवासयजे को दंडवत प्रणाम किया और अपने साथी राजकुमारों से बोला संभवत है आप निश्चित अस्वियों का हिर्देस ज्यान पूर्वक है यह श्रिट अब अपनी ज्याना गनी से सभी कर्मों को भज़म कर अपने प्राणों का हवन करने वाले हैं हमारे पूर्व के रिशी मुनियों ने समाज में मनुश्य के लिए चार वर्णों आश्रमों को विवाजन किया ध्रम चारे अक्ष्रम घ्रहस्त आश्रम सन्यासा अक्ष्रम और वाना प्रस्त आश्रम इन चारों आश्रों में सन्यासा अक्ष्रम ही सर्वत्तम आश्रम हैं इस आश्रम में जीवन वेतित करने वाले मनुश्य बुद्धिमान एवंपुन्यात्मा ध्रमात्मा होते हैं आप दोन मेरी बात भी सुननी जिए मैं निश्चे पुर्व कहता हूं कि यदि अपने पुने इसी प्रकार के वचनों के को धोराया तो मैं परवत से कूद कर अथवा भ्यंकर विश्पान करके यह समुद्र में कूद कर अपने आपके सामने ही अपनी है लीला समाप्त कर लूँगा क्या आपने अपने गुरु जनों से इसी प्रकार बोलने की शिक्षा पाई है हमारी मित्रता के कारण ही आज मुझे आपके श्री मुख से ऐसे दुष्ट वचन सुनकर लज्जा का सामना करना पड़ता है अब ऐसी क्रश्ट कारीवानी मत दोहराएं इस प्रकार कहता हुआ श्रेष्ट जनारदन आत्म गलानी से भर गया तदंतर क्रोध में भरेद रुवासा जी ने रोद्र अगनी से युक्त एक नित्र में रोन उन राजकुमारों को इस प्रकार देखा मानों उन्हें जलाकर भसम कर देंगे उनकी इंद्रियां रोज से व्याकुल हो रही थी द विलंब ना करो तुम्हारी बातों से उपनी रोश को मैं अब रोख पाने में असमर्थ हुआ हूँ चलो जाओ वरना मैं समस्त राजाओं को जलाकर भसम कर दूँगा ए मंद बुद्धी बालकों तुम्हारे इस बड़े हुए घमंड घमंड को शंक चक्र और गधा को धार जाना चाहा ताकि करोध को शांत किया जा सके लेकिन राजकुमारों ने अन्यंतर जाने से रोका उनका बाजू पकड़कर उनका कोपी नफार डाला यह देख दूसरे यति शिशे लोग अपना विवेख होकर इधर उद्र भागने लगी जनारदन बिचारा क्या गरता उसन सर डिंबक से सहज भाव से बोले राजवंश के नीच कुमारों मैं चाहकर भी तुम्हें नष्ट नहीं कर रहा हूं क्योंकि इस समय धरती पश्रकिशन जी का राज्य चल रहा है वही तुम्हारा एहम दूर करेंगे राजा जरसंद भी तुम्हारा भाई है लेकिन वह भी इस परकार नहीं कहता आपका दुर्ष्ट व्यवहार जानकर भी वह तुम्हें कुछ कहने से संकोच करेगा उल्टा उस मगद नरेश से तुम्हारा विदेश हो जाएगा मारिशी जनारदन से बोले विप्रवर तुम्हारा शुग हो भगवान जनारदन में तुम्हारी वि को सुनाओ